आ हमनी के सरे में इ पोजीशन बा कि रामनगर चीनी मिल के जौन गंदा पानी बा, टेमा वाला पानी, ये साल भी छोड़ देले बा, पहले भी छोड़ले रहल, जना से हमनी के हजारों एकड़ फसल के नुकसान हो गइल बा।
रसायन जो है अपना टेमा का पानी जो है इस रामरेखा नदी में डाला और वो क्या है इसके माध्यम से हमारे खेतों में पहुंच गया।
और मैं हाई कोर्ट में केस करूंगा, छोड़ूंगा नहीं शुगर फैक्ट्री चीनी मिल नरकर हरिनगर के बारे में।
हमनी के चाहतनी जान कि सरकार हमनी के मुआवजा दे आ ना तो हमनी के आत्महत्या करे के तैयार बानी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ हर्षिता प्रताप सिंह। हमारे अन्नदाताओं की वजह से ही हमारी थाली में खाना आ पाता है, लेकिन इन्हीं अन्नदाताओं को सरकार और प्रशासन द्वारा सबसे ज्यादा नजरअंदाज किया जाता है। इनकी परेशानियों को सुनने वाला कोई नहीं है। हर साल कभी बाढ़ तो कभी अन्य कारणों से इनकी फसल और महीनों की मेहनत दोनों बर्बाद हो जाती है, लेकिन इनकी परेशानियों पर किसी का ध्यान नहीं जाता। एक बार फिर से पश्चिम चंपारण बेतिया में ऐसा ही हुआ है। किसानों की फसल और मेहनत दोनों बर्बाद हो गई है और अब ये किसान सिस्टम के खिलाफ अपनी आवाज उठा रहे हैं। बता दें कि पश्चिम चंपारण के रामनगर चीनी मिल द्वारा छोड़े गए रसायन युक्त पानी रामरेखा नदी में छोड़े जाने से सैकड़ों एकड़ में लगी धान व गन्ने के फसल बर्बाद हो गए। नरकटियागंज प्रखंड के बनवरिया पंचायत के चतुर्भुजवा गांव के किसानों का हजारों एकड़ तक फसल सड़ गया, जिससे किसानों ने सिस्टम के खिलाफ विरोध जताया है। इस संबंध में किसान डॉक्टर फयाज अली, उमेश चौरसिया, छोटेलाल दास सहित दर्जनों किसानों का आरोप है कि आई बाढ़ में हरिनगर चीनी मिल द्वारा रामरेखा नदी में रसायन युक्त पानी छोड़ा गया, जिससे फसलों के साथ केकड़ा और कई तरीके के जलीय कीड़े खेतों में मर गए और चारों तरफ संडाव व जहरीला पानी दिख रहा है। किसानों ने मिल प्रशासन के खिलाफ रोष है। किसान प्रशासन से मुआवजे की मांग कर रही है। किस तरीके से किसान अपनी परेशानी बता रहे हैं और उन्हें किस कदर नुकसान हुआ है, ये आप भी सुन सकते हैं।
यह बा कि हमनी के हजारों एकड़ के जमीन जौन बाटे धान लगल नहीं है सब गल गई टेमा के पानी से। ऐसे कि हमनी के बहुत ज़्यादा नुकसान बाटे। हमनी के चाहतनी जान कि सरकार हमनी के मुआवजा दे आ ना तो हमनी के आत्महत्या करे के तैयार बानी।
आ हमनी के सरे में इ पोजीशन बा कि रामनगर चीनी मिल के जौन गंदा पानी बा, टेमा वाला पानी, हमेशा ये साल भी छोड़ देले बा, पहले भी छोड़ले रहल, जना से हमनी के हजारों एकड़ फसल के नुकसान हो गइल बा। हमनी के ए तरह के फसल नुकसान भइल बा जे ओकरा बदबू से हमनी के सरे में आइल मुश्किल हो गइल बाटे। जीव जंतु जितना बाड़ा सन सब नष्ट हो गइल बाड़ा सन। तो ए लिए सरकार से हमनी के निवेदन बा कि एकर मुआवजा मिले के चाही और ऊपर से चीनी मिल पर उचित कार्रवाई करे के चाही।
समस्या तो यह बा जे हरिनगर डिस्टिलरी फैक्ट्री जिसके रासायनिक पानी केमिकल द्वारा आता है, बाढ़ आया उसमें वो अपना पानी गिरा दिया, जिसके वजह से हम लोग का फसल काफ़ी नुकसान हुआ। अब फसल नुकसान हो गया, हज़ारों एकड़ के संख्या में ज़मीन नुकसान हुआ है, बहुत लोगों का क्षति हुआ है, जिसके कारण हम लोग बहुत परेशान हैं। हम लोग का लास्ट ये निवेदन है सरकार से और प्रशासन से कि हम लोग का इसका कार्रवाई उचित करे, आज जो इसका अथी हो हम लोग को मिले।
रामनगर शुगर फैक्ट्री जो है यह अपना सफाई किया और अपने कचड़े को, अपने अपशिष्ट पदार्थों को, अपने रसायनों को इस पानी के अंदर बहा दिया और वो पानी जो हमारे फसलों में आकर हमारे फसलों को भारी क्षति पहुंचाया है, जिससे हमारे धान का फसल का काफ़ी नुकसान हुआ है। फसल हमारा बहुत ही अच्छा था, बहुत ही अच्छा दिख रहा था, लेकिन ये जो अपना रसायन जो है, अपना टेमा का पानी जो है इस रामरेखा नदी में डाला और वो क्या है इसके माध्यम से हमारे खेतों में पहुंच गया, जिसके वजह से क्या है कि हमारा लाख हज़ारों एकड़ ज़मीन का धान जो है ये बर्बाद हो गया है।
एक साल नहीं, प्रति वर्ष बाढ़ आती जाती रहती है, लेकिन हरिनगर का जो चीनी मिल है वो हम लोग के साथ गद्दारी करता है। हर साल केमिकल यानी जो होता है टेमा का पानी छोड़ देता है, जो जिससे कि सैकड़ों बीघा सैकड़ों बीघा धान के क्षति नष्ट हो जाती है, सड़ जाती है, गल जाती है। यहाँ तक कि गन्ना के जो खेती है वो भी बर्बाद हो जाती है। हम लोग प्रति वर्ष जिला पदाधिकारी बेतिया और अब बिहार, बिहार सरकार, मुख्यमंत्री बेतिया patna और कृषि मंत्री बिहार सरकार patna, जिला पदाधिकारी और बीडीओ, सीओ और डीएम को हर साल हम लोग ज्ञापन देते हैं, प्रति वर्ष देते रहते हैं। लेकिन सरकार इतनी गूंगी और अंधी है कि हमारे किसानों को आवाज़ नहीं सुनती है। हम बहुत बड़ा जन आंदोलन करने की तैयारी कर रहे हैं। ये सरकार को हम बताएंगे अनुमंडल स्तर पर कि ये किसान क्या होता है, ये अन्नदाता है जो पूरा दुनिया को खिलाता है, लेकिन हमार, हमारी खेती जो नष्ट प्रति, प्रति वर्ष ये हरिनगर जो चीनी मिल है वह केमिकल पदार्थ गिराकर तरल पदार्थ गिरा जो काफी पॉइजनस होता है, जो जिस तरह से जाता है उस तरह का धान के खेती को बर्बाद कर देता है, नष्ट कर देता है हर साल, एक साल नहीं हर साल का। और मैं ये सरकार को, गूंगी सरकार को ये बताना चाहता हूँ कि दो सौ साठ पैंसठ रुपया के यूरिया को साढ़े पाँच सौ रुपये में यूरिया बेचती है, बारह सौ का डाई ये दो हजार में बेचती है। ये किसानों के साथ कितना सौतेला व्यवहार करती है सरकार। हम लोग इस पर सुनने में मजबूर होती है। हम लोग नहीं खाते हैं, लेकिन किसान जो खेत में जो फसल लगाता है उसमें तन मन धन से खेती करता है, लेकिन ये सरकार, हमारी गूंगी सरकार, ये प्रशासनिक पदाधिकारी जो बैठे हुए हैं ऐश करते हैं, हम किसानों की आवाज नहीं सुनते हैं। इसलिए सरकार से मांग करते हैं कि जो भी हमारा क्षति हुआ है उसको पूर्ति किया जाए। और मैं हाई कोर्ट में केस करूंगा, छोड़ूंगा नहीं शुगर फैक्ट्री चीनी मिल नरकर हरिनगर के बारे में। इसलिए सरकार हमारी आवाज़ सुने, नहीं तो किसान ये चतुर्भुजुआ बनवरिया पंचायत हल्का नंबर तीन को और मंडल स्तर पर बहुत बड़ा जन आंदोलन करने की तैयारी कर रही है।
विगत 20 वर्षों से हरिनगर शुगर मिल के द्वारा रामरेखा नदी में रसायन युक्त टेमा का पानी छोड़ा जाता है, जिससे किसान हर समय फसल को लेकर परेशान रहते हैं। इस मामले में जिला पदाधिकारी से लेकर कृषि मंत्री, मुख्यमंत्री, बिहार सरकार सहित संबंधित सभी अधिकारियों के पास आवेदन दिए गए, पर कोई सुनवाई नहीं होती है। हम अन्नदाता किसान अपनी गाढ़ी कमाई से खेती करते हैं और हर साल रामनगर चीनी मिल रसायन युक्त पानी छोड़ा हमारे फसल को बर्बाद कर देती है। अगर मुआवजा नहीं मिला तो हम किसान आत्मदाह कर लेंगे। तो सुना आपने, किसान कह रहे थे कि किस तरीके से हर साल उनका फसल बर्बाद होता है। पिछले 20 वर्षों से ऐसा ही चलता आ रहा है, लेकिन इतने वर्षों में किसी ने भी उनकी परेशानी नहीं सुनी, उनके समस्या का समाधान निकालने का कोशिश नहीं किया। अब ये किसान साफ तौर पर कह रहे हैं कि अगर उन्हें जो उनकी फसल बर्बाद हुई है उसका मुआवजा नहीं मिलता है तो वो आत्मदाह कर लेंगे। इस खबर में अभी के लिए इतना ही। आप आगे की खबरों के लिए देखते रहिए deswanews।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।